Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों आज के वीडियो में जो है वो हम लोग बात करने वाले हैं वो पांच ALTCOINS की जो एक डॉलर से सस्ते हैं। ओके, और भैया एक डॉलर के बहुत ऊपर जाने के उनके फुल फुल चांसेस है, तो मतलब प्रॉफिट उनमें बहुत सॉलिड बन सकता है। कौन से है वो पांच टोकन्स जानेंगे आज के इस वीडियो में। उसके अलावा भैया बिटकॉइन थोड़ा सा गिरा है, किस लेवल पे गिरा है, आपको ये कब बताया गया था कि वो गिरेगा, वो भी जानेंगे आज के इस वीडियो में। और आगे क्या होगा, बिटकॉइन बढ़ेगा गिरेगा, वो सब समझते हैं। तो चलिए बिना वक्त जाया किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले मेरे दोस्त आते हैं बिटकॉइन के ऊपर आते हैं। एक बार ओवरऑल मार्केट अगर हम लोग देख ले तो आज सात परसेंट मार्केट डाउन है, सात percent. Okay, two point five seven trillion dollars पे जो वो मार्केट है। अगर हम लोग ओवरऑल प्रोजेक्ट्स देखेंगे तो भैया ग्रीन में थोड़े बहुत चलो है, बट रेड तुमको भर भर के आज प्रोजेक्ट्स जो है वो दिखने वाले हैं। ओके, और ये सात परसेंट मार्केट ने किया क्या वो भी समझ लो। इस सात परसेंट मार्केट ने साढ़े छह सौ मिलियन डॉलर्स जो है वो लिक्विडेट कर दिए, छह सौ, साढ़े छह सौ मिलियन डॉलर्स। और ये किन के लिक्विडेट हुए भैया? <laughs> ओके, सो ये वो लोग हैं जो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं बैठे हैं, जो नहीं सुनते हैं कि कब प्रॉफिट्स लेने हैं, जो नहीं सुनते हैं कि कब ओवर लेवरेज ट्रेड नहीं करना है, ये उनके पैसे गए। ओके, सो मेक श्योर जरूर सब्सक्राइब करो। अब बात करते हैं बिटकॉइन की। सो ये व्हाइट लाइन ये हम लोगों ने कल के वीडियो में भी डिस्कस किया था, चाहिए तो जाके वीडियो जरूर देखो कल का। और मैंने बोला था पैंसठ हजार चार सौ बानवे डॉलर्स जो है वहां बिटकॉइन को आना है और टेस्ट करना है। ओके, ये एग्जैक्ट नंबर आया कहां से वो भी समझ लीजिए। अगर इस चार्ट को मैं वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर ले जाता हूं तो ये दो हज़ार इक्कीस का जो था हमारा टॉप था। ओके, और बिटकॉइन ने फिलहाल क्या किया है, उसने उस टॉप को रीटेस्ट किया है। और रीटेस्ट बुलिश होता है कि बेरिश, ये आपको समझ है। तो यहाँ पे बिटकॉइन कहीं गिर नहीं रहा है। ओके, उसने एक रीटेस्ट किया है, थोड़ा कंसोलिडेट जरूर करेगा यहीं पैंसठ छियासठ हजार पे, बट मुझे लगता है कि एक और मूव ऊपर की तरफ वो देगा। ओके, सो इसीलिए आज का जो वीडियो है या इसीलिए आज का जो ये दिन है वो हमें डिप्स को बाय करने के लिए यूज करना पड़ता है। ओके, और मान लीजिए किसी ने अगर यहाँ बाइंग लगा के रखी भी थी, मैं तो पहले भी कहा कि मुझे अभी थोड़ा और वेट करना है, मैं तो यार वापस देख रहा हूँ कि बयालीस हजार पैंतालीस हजार डॉलर्स पे बिटकॉइन शायद आए और वहां से मूव स्टार्ट हो, वो भी एक डेफिनेटली उम्मीद है। सो इसीलिए तुम्हें मैं बार बार कहता हूँ थोड़ा पैसा साइड पर रखो। अब वो पैसा कहाँ से आता है? प्रॉफिट्स लेके। अगर कल का वीडियो देखा होता तो तुमने शायद थोड़े प्रॉफिट्स बुक किए होते, क्योंकि कल बिटकॉइन यहाँ था सेवेंटी वन थाउजेंड डॉलर्स पे। ALTCOINS जबरदस्त मून मिशन पे थे। ओके, सो मैं वही कहता हूँ, जब पैसा पांच गुना हुआ दस गुना हुआ, थोड़े थोड़े प्रॉफिट्स लो। ओके, तो चलिए ज्ञान कम, अब ज्ञान के बाद हम लोग बाकी न्यूज अगर देख ले, चाहे बिटकॉइन की कितनी भी पिटाई हुई है, लोग अभी भी ओवरली बुलिश है। एक मिलियन डॉलर्स बिटकॉइन टफ है, बहुत दूर है। ओके, और उसके बाद एक चीज और देखो, डिप से बिल्कुल डरो मत। ये लास्ट जितनी बार भी बुल रन आई हम लोगों ने देखा है, तो तुम देख सकते हो चालीस परसेंट, तीस परसेंट, तेईस परसेंट, मतलब बीस से तीस परसेंट के एवरेज डंप्स जो है वो बुल मार्केट में आते हैं। सो उसका टेंशन बिल्कुल भी नहीं। ओके, और एक बहुत ही बढ़िया न्यूज मैटिक होल्डर्स के लिए, सो IRCTC ने क्या किया है, अब वो जो टिकट्स देगा ना होली के फेस्टिवल के ऊपर, वो सिर्फ टिकट्स नहीं होंगे, वो एक NFT होगा। ओके, और ये NFT जो है ये पॉलीगॉन के साथ पार्टनरशिप में लॉन्च की गई है। सो मेरे भाई, दो हम लोग ये पांच टोकन्स की बात करने वाले हैं, बट जो प्रोजेक्ट्स तुम्हारे पोर्टफोलियो में होने चाहिए उसकी मैंने वीडियो बहुत पहले बनाई थी, क्योंकि वो प्रोजेक्ट्स मैं अभी भी होल्ड करता हूँ और उसमें से एक मैटिक था। मेक श्योर मैटिक बेचो मत, एटलीस्ट इतनी जल्दी नहीं। ओके, और मैटिक का स्ट्रक्चर भी चलो ठीक है, I know हमें दूसरे प्रोजेक्ट्स की बात करनी है, बट मैं एक बार तुम्हें एक स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट का सिग्नल बताता हूँ क्या होता है। ओके, सो पहले तो हमेशा वीकली टाइम फ्रेम पे आ जाओ। वीकली टाइम फ्रेम पे आके हम लोग ड्राइंग्स अभी के लिए जो है वो बंद कर देते हैं, और ये होती है निशानी एक स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट की। ओके, सो तुम देख सकते हो हम लोगों ने क्या किया, कंसोलिडेशन, ब्रेकआउट, उसके बाद ये प्रीवियस हाई के पास ही उसने कंसोलिडेशन किया, उसने वो स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं किया, और नेक्स्ट टारगेट जो है वो उसका बहुत इजीली तीन डॉलर्स है जिसको वो ब्रेक करेगा, बहुत जल्दी ब्रेक करेगा, आप देखना। ओके, फिलहाल कितना एक डॉलर पे है, तो यहां से दो गुना वो प्रोजेक्ट बहुत बहुत जल्दी होगा। ओके, बट कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, सो मेक श्योर अपनी रिसर्च जरूर करना, बट बहुत अच्छे जोन में है अगर आज आप डिप पकड़ना चाहो तो। ओके, उसके बाद पांच प्रोजेक्ट्स में से पहला प्रोजेक्ट जो है वो है ट्रॉन। ओके, ट्रॉन क्यों मेरे भाई, डीफाई लामा के ऊपर जाके देख लो, ट्रॉन मेरा फेवरेट है ये, I think अब हमारे तो सब सब्सक्राइबर्स को पता है। फीस अगर तुम जाके देखोगे तो ट्रॉन के ऊपर इथीरियम के बाद दूसरे नंबर के ऊपर ट्रॉन है, इकोसिस्टम इसका सबसे बड़ा है। तो मेरे भाई फंडामेंटली इस प्रोजेक्ट में कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर मैं टेक्निकली भी बात करूं, एक्चुअली मैंने ट्रॉन यहाँ लिस्ट में डाल के रखा ही है। अब अगर हम लोग टेक्निकली भी बात करते हैं तो मेरे भाई यहाँ है previous all time high bitcoin के साथ ट्रॉन ने भी टेस्ट किया है। सो इससे स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर तुम्हें और क्या मिलेगा। और एक डॉलर्स के नीचे मेरे भाई ये बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है, बट अगेन फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। ओके, दूसरा प्रोजेक्ट उसका नाम है thegraph टोकन। मैं एक्चुअली ना ये बाकी लिंक्स भी जो है वो ओपन करके रख देता हूँ। ओके, सो दूसरा प्रोजेक्ट जो है उसका नाम है thegraph टोकन। सो ये प्रोजेक्ट भी हम लोग 2020 से इस प्रोजेक्ट के पीछे है। मुझे अभी भी याद है हम लोगों की 11-12 सेंट्स की जो है वो इसके ऊपर बाइंग थी, और इसका ऑल टाइम हाई जो है, ऑल टाइम हाई नहीं but at least all time high तो चलो बहुत बड़ा है, वो मुझे याद है पांच डॉलर्स के अराउंड ये प्रोजेक्ट गया था, बट अभी भी ये 50 सेंट्स के ऊपर जाके आया है। ओके, सो यहाँ अगर तुम देखते हो तो प्रीवियस इसका ऑल टाइम हाई, ठीक है पांच डॉलर्स नहीं, मैंने थोड़ा ज्यादा बोला, ये शायद किसी एक्सचेंज पे तो था। ओके, तीन डॉलर्स जो है वो उसका प्रीवियस हाई था। हमारी बाइंग जो थी वो यहाँ कहीं हम लोगों ने की थी आठ सेंट्स के पास, और आठ से अब फिलहाल अगर तुम देखोगे तो ये पचास सेंट्स का ऑल टाइम हाई लगा के आ चुका है। ओके, इस सीजन का। <laughs> ओके, और अब हमें क्या करना है, तीस सेंट्स के ऊपर इस प्रोजेक्ट को वापस एक्यूमुलेट करना शुरू करना है। उससे क्या होगा, एक तो आरएसआई रीसेट हो जाएगा, दूसरी चीज क्या होगी कि तुम उसे सपोर्ट के ऊपर पकड़ोगे। अपने प्रीवियस ऑल टाइम हाई से वो बहुत दूर है और ये डेफिनेटली वहां जाने वाला है। ओके, सो अगेन एक डॉलर के नीचे ये दूसरी सबसे अच्छी बाइंग होगी आप लोगों की। ओके, तीसरा प्रोजेक्ट है पाइथ। अब ये जो है वो थोड़ा ChainLink का कॉम्पिटिटर है। इसको क्यों हम लोगों ने बाय किया, वजह बड़ी सिंपल थी यार, एयर ड्रॉप्स ढेर सारे आने थे और ये मुझे भी कुछ एयर ड्रॉप्स में मिला था, बट स्टिल मैंने वो सब बेच के इसको वापस बाय किया। ओके, और हमारी बाइंग जो है वो अगेन मैं आपको बताता हूँ, मैंने जब वीडियो बनाया था तो कुछ चालीस सेंट्स के अराउंड था जब मैंने कहा था बाय करो, शायद उससे भी थोड़ा सस्ता, क्योंकि इस पे एयर ड्रॉप्स आने हैं। ओके, स्टेक करके रखो, बाय करके रखो। एक डॉलर के नीचे क्लोज टू ये एक डॉलर है, बट स्टिल ये प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है, अपने ऑल टाइम हाईएस्ट पे फिलहाल ये चल रहा है और मेरे भाई ये जल्दी रुकने वाला नहीं है। ओके, सो अगर तुम पाइथ देखते हो तो ये फिलहाल अपने ऑल टाइम हाईएस्ट पे है, बट मार्केट कैप बहुत छोटा है। ओके, थोड़ा करेक्शन इसमें डेफिनेटली आज या कल में देखा जा सकता है, बट मेरे भाई <laughs> ओह मैन, मतलब एक बार ये विक देखो यार, गजब विक। अ, हमें ये लाइन नहीं, पेंट नहीं चाहिए, मैं इसे अभी फिलहाल बंद करता हूँ क्योंकि मुझे याद है हम लोगों ने यहाँ बाय किया था उस प्रोजेक्ट को, इसीलिए वो तुम वो लाइन देख रहे हो। सो हो सकता है ये वापस मौका दे दे पचपन सेंट्स पे, बट ये विक तुम्हें बता रही कि ये प्रोजेक्ट कितना स्ट्रांग है। मतलब लोग सिर्फ डिप की वेट कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट पे और लगातार इसको एक्यूमुलेट कर रहे हैं। ओके, सो अच्छा प्रोजेक्ट है।
टॉप पे कैच करने के लिए नहीं बोलूंगा, वेट करो पचपन सेंट्स की या साठ सेंट्स की, वहां इस प्रोजेक्ट को पकड़ो, बट डेफिनेटली पकड़ो, बट मेरे भाई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। ओके, और चौथा जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है एंकर। एंकर जो है वो एक लेयर वन प्रोजेक्ट है, माइक्रो कैप, माइक्रो कैप नहीं है, मिड कैप प्रोजेक्ट है, एक सौ साठ उसका रैंक है। बट मेरे भाई तुम लोगों ने देखा रीस्टेकिंग इसके ऊपर कर सकते हो, स्टेकिंग प्लेटफॉर्म है ये, लेयर वन है, उसका अपना इकोसिस्टम है, सिर्फ चार सेंट्स जो है वो उसका प्राइस है। उसके बाद इसका भी टेक्निकल स्ट्रक्चर अगर तुम देखते हो, ओके, तो मैं इसे थोड़ा जूम आउट करता हूं, तो ये तुम्हारे सामने है। जैसा हम लोगों ने MATIC का स्ट्रक्चर देखा वैसा ही स्ट्रक्चर इसका है, और चार सेंट से अठारह सेंट्स का उसका प्रीवियस हाई है, जो मुझे नहीं लगता कि उसे टाइम लगेगा लगाते हुए। सो यहाँ से फाइव एक्स के गेन्स ये प्रोजेक्ट तुम्हें इजीली दे सकता है। एक चीज सिर्फ तुम्हें यहाँ देखनी है, क्योंकि ये जो कैंडल क्लोज हो रही है ना रेड, अगर ये वीकली कैंडल ऐसे ही क्लोज होती है तो ये ग्रेव स्टोन डोजी है, जिसका मतलब क्या है कि ये प्रोजेक्ट यहाँ से थोड़ा और करेक्ट हो सकता है, तो प्रॉब्ली तुमको तीन सेंट्स के अराउंड ये प्रोजेक्ट मिले। क्लोज टू अभी पा-, पांच सेंट्स है, बट जैसा कि मैंने कहा अगर एवरेज आउट करते हो तो वो भी एक अच्छी चीज है, ताकि तुम अपॉर्चुनिटी मिस मत करो। ओके, बट अगेन बार बार मैं वही कह रहा हूँ भाई, रिसर्च अपनी जरूर करना। ओके, और लास्ट प्रोजेक्ट, ये बहुत जाना माना प्रोजेक्ट है, Fantom, again layer one project है ये। ओके, और ये प्रोजेक्ट की भी हमारी बाइंग जो है वो चौदह सेंट्स की थी। ओके, सो <laughs> ये भाई अगर तुम मार्केट में बने रहो, वीडियोस को फॉलो करो, तो तुम्हारी बाइंग भी जो है वो वहीं होती। ओके, सो तुम देख सकते हो करंट प्राइस जो है वो उसका पचहत्तर सेंट्स है, बट स्टिल ये प्रोजेक्ट बहुत बहुत अंडर वैल्यूड है। दो बिलियन डॉलर्स जो है वो इसका मार्केट कैप है, बट अगर तुम इसका प्रीवियस ऑल टाइम हाई देखोगे, सो अगर हम लोग फैंटम के ऊपर जाते हैं तो प्रीवियस ऑल टाइम हाई उसका तीन डॉलर्स है। तो अगेन ये भी प्रोजेक्ट टेक्निकली भी बहुत स्ट्रॉन्ग, और तुम देख सकते हो कितने सॉलिड एक्यूमुलेशन के बाद ये प्रोजेक्ट जो है वो वापस चला है, और यहाँ से इजीली जो है एटलीस्ट एक डॉलर्स ये टेस्ट करने ही वाला है। सो अगर तुम इसको डिप में पकड़ रहे हो, मतलब अगर तुम इसको छप्पन सेंट्स के अराउंड अगर ये तुम्हें मिलता है और तुम वहां पकड़ते हो, तो मेरे भाई डबल ये तुम्हारा पैसा बहुत जल्दी करके दे देगा। ओके, बट जैसा कि मैंने बोला ये सब प्रोजेक्ट्स मेरे पोर्टफोलियो में ऑलरेडी है, मैं थोड़े थोड़े एक्यूमुलेट करूंगा मेरे बाइंग जोन्स के ऊपर, बट ये सारे प्रोजेक्ट्स बहुत अच्छे हैं, सो मेक श्योर अपनी रिसर्च करो और एक्यूमुलेट कर सकते हो तो डेफिनेटली करो। ओके, और वीडियो के अंत में हमारे भाई ने एक एलआरसी का टारगेट पूछा था। सो मेरे भाई देखो, एक होता है प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर अच्छा, अब ये एक एग्जांपल है बुरे स्ट्रक्चर की। ओके, दो हम लोगों ने ये लास्ट बुल रन में देखा था, बट तुम देखो ये प्रोजेक्ट का जो प्रीवियस हाई था उसने उसको ब्रेक किया, उसने ये जो प्रीवियस लो था उसने वो लो को भी ब्रेक किया। सो ये टेक्निकली उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। सो अपना प्रीवियस ऑल टाइम हाई ये तोड़ेगा कि नहीं वो मुझे डाउट है, बट अगर तुम प्रॉफिट्स लेना चाहो तो मैं कहूंगा कि दो डॉलर्स के अराउंड प्रॉफिट बुक करो। ओके, उसके बाद अगर ये तीन डॉलर्स को तोड़ता है तब इसमें वापस एंट्री ली जा सकती है, क्योंकि फिर ये एटलीस्ट 1.618 तक जा सकता है जो 24-25 डॉलर से, बट अगेन वो बहुत बहुत दूर की बात है। ओके, सो मेक श्योर दो डॉलर्स के अराउंड एटलीस्ट 75 से 80% प्रॉफिट जो है वो बुक कर लो। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.